से <laughs> यानी बीजेपी को भी पता चला लाठी की, चूँकि वही पार्टी जब सत्ता में बीजेपी थी 22 अगस्त से पहले, तो आप लोगों का भी साथ तक बोला गया सर क्या ऐसे शब्द का चयन किया गया, अरे मुटका तुम मार तो खाया।
हमें तो यहाँ
<laughs> आज आज जय हिंद, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। और आप हंसी इस बात से आ गई है कि जब आज लाठीचार्ज हुई, जो बीजेपी हमारे जो विपक्ष दल, विपक्षी के जितने भी विधायक दल हैं या मंत्री कोई भी हो, आज जब वो लाठी खाते हैं तो बोलते हैं हम पे लाठी बरसाया गया, लाठी से पीटा गया, हमें माथा फोड़ दिया गया, हम शिक्षकों के समर्थन में हैं। ये डाक बंगला चौराहा जो दिन आपको याद होगा, आए दिन लगभग तीन नहीं चार साल से आंदोलन होता आया। जो जाते होंगे वो हमें भी पहचानते हैं और अब मैं आपको भी जानता हूं। कहने का मतलब ये हुआ कि आज कम से कम याद तो आई बीजेपी को। मैं किसी पार्टी न किसी पॉलिटिक्स से हूं, चूंकि ना आपको भी होना चाहिए ना हमें भी, चूंकि हम लोग एक शिक्षक अभ्यर्थी हैं, शिक्षक साथी हैं, एक ही जाति है, शिक्षक की जाति। हमें बस रोजगार और नौकरी चाहिए। लेकिन ये सत्ता दल हो या विपक्ष हो, सब अपने कुर्सी की मांग करते हैं। मैंने उसी बातों को मैंने लिखा है, आप इस चीज को समझिए। आप पहले इस चीज से पहले मैं फोटो दिखा दूं आपको। ये फोटो देखिए, ये अनिसुर रहमान का 22 अगस्त 2022 का वो दिन, डाक बंगला चौराहा जब इनको बुरी तरह से पीटा गया, तब तब इस पे ठीक है जो विपक्ष के नेता थे वो साथ दिए, लेकिन जो आज विपक्ष में है कल वो सत्ता में थे और वो कल हम लोगों को भी साथ नहीं दिए थे। तो हम कैसे मान ले, जब आज कोई सत्ता में होता है तो कल विपक्ष में था तो हम लोगों का सपोर्ट किया, चाहे आरजेडी वाले क्यों नहीं हो। लेकिन जब आज वो सत्ता में चले गए तो वो भी विपक्ष हो गए, आज जो विपक्ष है वो बोलते हैं हम शिक्षकों के साथ है। तो ये खेल समझिए, कुर्सी का खेल है, और मैं समझाने के लिए नहीं बोल रहा हूं, मुझे हंसी आ रहा है और हंसी आनी भी चाहिए, और आप भी हंसिए, ठहाके के साथ हंसिए। आपको भी लोग बोलेगा रावण है, मुझे भी बोलेगा कि पागल है ये। हमें तो यहां तक बोला गया सर क्या ऐसे शब्द का चयन किया गया, अरे मुटका तुम मार तो खाया, क्या हो गया, मार बिल्कुल खाया हूं, आगे भी खाऊंगा, आगे भी आगे पद पे मैं जाऊंगा। लेकिन जो चंद उचक्के जो ये ये सोचते हैं कि हम घर बैठ के नौकरी ले ले और दूसरे का टांग खींचे, वो गलत सोच रहे हैं। खैर ऊपर वाला देख रहा है, लेकिन हम बात करने वाले हैं राजनीति की आड़ में कुछ बातें को। देखिए क्या बात है, मैंने स्टार्टिंग में हंसा है, मैंने कैसे हंसा? <laughs> हंसा इसीलिए क्योंकि आज इनको पता चला लाठी लगी है। कल मुझे भी लाठी लगी और कुछ हमारे साथी भी लाठी खाए थे। जब वो लाठी खाए और मैं नहीं लाठी खाया था तो मुझे नहीं पता था कि लाठी का चोट क्या होता है, लेकिन मैं आप समझ चुका हूं। लेकिन आगे भी मैं शांतिपूर्ण तरीके से जब भी आंदोलन होगा, खासकर विद्यार्थियों का होगा, बेरोजगारों का होगा, शिक्षकों का होगा, Ctet btet stet पास का होगा, तो मैं जाऊंगा। लेकिन आज का आंदोलन ये कथाकथित ये पार्टी समर्थित आंदोलन था, इसीलिए मैं नहीं गया।
क्योंकि वही पार्टी जब सत्ता में बीजेपी थी 22 अगस्त से पहले, तो आप लोगों का भी साथ नहीं दिया। तो कहने का मतलब ये हुआ, मैं साफ शब्दों में मैंने लिखा है, आप इस वीडियो को ट्वीट कीजिए, राजनीति बंद कीजिए और सभी विधायक गण त्याग पत्र दे दीजिए। कहां होता है? जितने भी हमारे आदरणीय जो विधायक सब है, बीजेपी के विधायक हो या विपक्ष में कोई भी हो, आप आंदोलन किए, बहुत अच्छी बात। इसको आप शिक्षकों की आग में क्यों बोलते हैं? आप क्यों बोलते हैं मैंने शिक्षकों के लिए आंदोलन किया? कुछ नहीं, आपने अपनी कुर्सी के लिए आंदोलन किया। ये सवाल मेरा नहीं है, पूरे बिहार के अड़तीसों जिले के अभ्यर्थियों का है। बात शिक्षकों का नहीं है, बात बेरोजगारों की है, जो आपको वोट दे के सत्ता में बैठाते हैं और जो आज सत्ता में चले गए उनको भी इसी आस में वोट दिया था कि हम कल इनके आस में हम नौकरी पाएंगे। लेकिन हम आप जाति और धर्म में फंस के वोट की राजनीति करते हैं और ये सच्चाई है। हम शिक्षक एक हैं, आगे भी एक रहेंगे और जरूरत पड़ा तो आंदोलन नहीं, अब विधायक की कुर्सी हम शिक्षकों को भी चाहिए। क्योंकि जब मूर्ख नहीं पढ़े लिखे जब सड़क से उठ के सदन पर चले जाते हैं और पहुंचाने वाले हम और आप हैं, तो कोशिश कीजिए हम आप मिलके एक शिक्षक को वहां पहुंचाएं। तो ये राजनीति है, ये आपका यूज किया जा रहा है। खैर फिलहाल जब भी आंदोलन होता है तो आप लोग भी नहीं आते हैं, ये बात तो सही है, सभी नहीं आते हैं, जो आते हैं उनको मेरा सैल्यूट है। इस पे भी उल्टा कमेंट लिखेंगे कि आप क्यों राजनीति करते हैं, तो मैं कहता हूं कि आप भी यूट्यूब पे बोलो, आपकी आज़ादी है, मेरी अपना मौलिक अधिकार है और शायद मैंने शिक्षकों का साथ दिया है, इसीलिए मैं दुखी मन से बोल रहा हूं। यही बीजेपी वाले हमारे जो विधायकगण हैं, जब सत्ता में तो एक बार भी आंदोलन में आने का काम नहीं किया गर्दनी बाग में, तो मैं कैसे इनका साथ दूं, आप बताओ। और अब कुछ होने वाला भी नहीं है, जो चाचा आदरणीय नीतीश जी चाहेंगे और भैया तेजस्वी बाबू वही होगा। अब तो नाश कर दिए, कंपटीशन टफ हो गया, लगभग सात से साढ़े सात लाख फॉर्म भरे जा चुके हैं। पढ़ना तो पड़ेगा, you have to read, work hard and hard, खूब मन से पढ़ना पड़ेगा। सच्चाई यही है। कोर्ट से भी हम लोगों को क्या मिला, धक्का मिला, दूसरी तरफ हम लोगों को मार खाना पड़ा। तो ये राजनीति है, सभी माननीय नेतागण सत्ता के भूखे हैं और जो भी है, आज कभी विपक्ष में लालू जी की, विपक्ष में तेजस्वी बाबू थे तो बेरोजगार, रोजगार, दवाई, सिंचाई करके आंदोलन किए। इसके बाद नीतीश जी के साथ साठ काट करके महागठबंधन दल के नेता बन गए। आज वो भी नहीं बोल रहे, आज जो नीतीश चाचा बोलते वही सही है। बताइए, मैं साफ शब्दों में कह दूं बिहार के सभी विधायक को कि आप भी संभल जाएं, या बीजेपी के हो या किसी पार्टी के हो, क्योंकि जनता अब जाग चुकी है और खासकर शिक्षक अभ्यर्थी, Ctet btet stet पास अभ्यर्थी, और जब इलेक्शन आएगा तो आपको भी मुंह की खानी पड़ेगी। तो प्लीज इस चीज को समझिए और जितने भी हमारे विपक्ष के नेता है, आप रियलिटी बोल रहे हैं, आप रिजाइन कर दीजिए, आपको तो पेंशन मिल ही रहा है, क्या दिक्कत है। कम से कम आपको अगर सही में राजनीति करते हैं तो विद्यार्थी के लिए आप रिजाइन मारिए पद को, सदन को त्याग दीजिए। और जो विधायक दल में है, जो मुख्यमंत्री जी के साथ है, उनको भी कहेंगे, उनके पार्टी के जो विधायक, आप भी पद को त्याग दीजिए, नहीं तो आने वाला 25 में आप कहीं के नहीं रहेंगे। क्योंकि विद्यार्थी और खासकर शिक्षक अभ्यर्थी और उनके माता पिता, बेरोजगार अभ्यर्थी जो हम लोग हैं, उनके माता पिता भी वोट आप नहीं देंगे, क्योंकि वो भी आप जाग चुके हैं। तो ये सही बात है और आपको जगाना है। इस वीडियो का लाने का मकसद बकवासबाजी नहीं है। मैं तो यूट्यूब पर देखता हूं बकवासबाजी तो जो नाचती है वो भी बकवास ही करती है। आजकल लोग वही ट्रेंडिंग चला हुआ है, महिला का वीडियो देखना। अच्छा बात बता रहे हैं, इस वीडियो को शेयर कीजिए, भारी मतों में शेयर कीजिए कि लोगों को लगे, खासकर खासकर विधायक को सत्ता और विपक्ष के जितने भी है उनके मुंह पे ये वीडियो बिहार के अभ्यर्थियों के मुंह के, के तरफ से तमाचा हो कि राजनीति बंद कर दीजिए आप, आप विद्यार्थी मूर्ख नहीं है। नीतीश जी एक गलती कर दिए। लालू जी के शासन में क्या था 20-25 साल पहले कि मूर्ख लोग ज़्यादा हो गए थे, पढ़ाई लिखाई खत्म हो गया था। लेकिन नीतीश के शासन में क्या हुआ, नीतीश जी ने अच्छा किया कि शिक्षा को थोड़ा अप किया, लेकिन इतना अप हुए उन्हीं के लिए घातक होगा अब। तो आज बीजेपी को पता लगा कि शिक्षकों पे लाठीचार्ज हुई है, यानी जब इन पे लाठीचार्ज हुई, मेरा कपार फूट गया, माथा फूट गया, बहुत मार मारा, तब लगता है कि लाठीचार्ज हुई है ना, इसीलिए मैंने हंसा है। साहब दर्द होता है और दर्द आपको भी होता है, माताएं बहनें जो आंदोलन में आती है और उनको जब घसीटा जाता है, मारा जाता है, दर्द इसीलिए होता है चूंकि मैं आंदोलन में जाता हूं। तो इस चीज को समझिए आप लोग और आप अपने आप से बचिए और बच के चलना, पढ़ना है और पढ़ाई से भागना नहीं है, फिलहाल नहीं भागना है। अब तो हम लोग नदी में धकेल दिए गए, बाढ़ का समय है, अपने भी तैरना है और दूसरे को भी बचा के निकाल देना है। इसीलिए पढ़ाते हैं, कुछ पढ़ लीजिए, बाद बाकी जब भी आंदोलन होगा तब आपका सहयोग तो मिलता ही है और मेरा सहयोग तो हमेशा रहेगा। धन्यवाद, ज्यादा नहीं बोलेंगे। तो हंसने का मकसद मेरा यही था और कुछ नहीं था। ये रावण वाली हंसी थी। एक बार इसी बात पे आप भी हंसिए, कैसे हंसे? <laughs> यानी बीजेपी को भी पता चला लाठी की चोट क्या होती है। तो लाठी का दर्द आप भी समझते हैं और मैं भी समझता हूं, ये राजनीति वाले लोग क्या समझेंगे। इसी की आग में, आपकी आग में राजनीति सेकने का काम करते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।